कि दोस्तों जब आपके पास टू लार्ज डेटा सेट्स हो राइट और आपको वैल्यूज कंपेर करनी है आइदर आपको डुप्लिकेट वैल्यू निकालनी है या फिर यूनिक वैल्यू निकालनी है ठीक है तो कैसे करेंगे तो यहां पर जैसे मुझे कि अगर आप देखोगे यहां पर मैं बताता हूं आपके सामने ही यहां पर यहां पर यहां पर जो है डूप्लिकेट वैल्यू ले रही है बट वो इंटरनल टेबल में भी वैल्यू को सर्च कर रही है दो बार ठीक है अब यह टेबल वन है टेबल टू है मुझे यह चीए यह पर्टिकुलर टेबल इस टेबल से कंपेर करें ना कि सेल्फ टेबल से कंपेर हो जैसे कि अगर मैं यहां पर क्लिक करूँ डूप्लिकेट वैल्यू तो यहां पर अलड़े डूप्लिकेट वैल्यू है ठीक है अगर मैं यहां पर क्लिक करूँ यहां पर डूप्लिकेट वैल्यू नहीं है ठीक है तो मुझे compare करना है यह दो table को तो यहाँ पर conditional formatting में जो duplicate value है यह use नहीं होगा तो अब यह कैसे हम unique value निखा ले इस particular table के अंदर तो उसके लिए हमें use करना होगा formula function and conditional formatting में new role setup ठीक है तो कैसे करेंगे first अपना cursor यहां पर रखो जो value में आपको compare करना है then conditional formatting में new role यहां पर use formula ठीक है is equal to key press करनी की जरूद नहीं यहां पर आप automatically particular cell को click करो right and then greater than and then lesser than nor ठीक है यह add करो and then second table पर click करना दूस्तों यहां पर absolute and relative reference आता है ठीक है अगर आपको पता नहीं है absolute relative and mixed reference कैसे work करता है तो मैंने वीडियो उसके लिए पहले upload कर रखिये आप जाके वहां पर check कर सकते हो मेरे YouTube channel में then यहां से मैं dollar की हटा दे रहा हूँ ठीक है and then again यहां से भी remove कर रहा हूँ बी dollar and then F dollar यहां से formatting change कर रहे है formatting change करने के बाद what type of color I would require तो यहां पर मैं add कर रहा हूँ and then okay पर click ठीक है आपका formula set up हो गया दोस्तों यहां पर अभी हमें click करना है again conditional formatting manage rules applies to applies where ठीक है यहां पर click करना है Ctrl key press करना है दोस्तों यहां पर मुझा apply करना है and then यहां पर apply करना है ठीक है and then OK पे क्लिक, ठीक है जय से में OK पे क्लिक करूँगा दौस्तों यहाँ पे आप देख पाऊगे this particular unique values ठीक है, so this is the basic comparison with the help of new rule function which is available in the conditional formatting, ठीक है, so I would request please subscribe my channel and learn more,